स्टूडेंट्स और स्कॉलर्स, आज मैं आपके साथ Army Public School and College English Teacher Test share करने जा रहा हूँ, जो 14 जून 2021 को कंडक्ट हुआ था। इनका पेपर पैटर्न बड़ा वर्सटाइल होता है। There were 70% question subjective and 30% objective. इनकी मार्क्स डिवीजन देख लें, 10% या 10 क्वेश्चन थे जनरल नॉलेज के, 15 मार्क्स के लिटरेरी टर्म्स थी, 20 मार्क्स का एक ऐसे था, उसको explanation with reference to context करनी थी। उसके बाद एक पैराग्राफ था, सिंपल लिखना था, 10 मार्क्स था ये। उसके बाद objective था 20 मार्क्स का ग्रामर, और 5 मार्क्स के डायरेक्ट इनडायरेक्ट, और 5 मार्क्स का एक्टिव पैसिव थे। सो, अब मैं वन बाय वन इन क्वेश्चंस को एक्सप्लेन करता हूँ। First of all general knowledge के 10 मार्क्स थे, और वहाँ पर ये जो objective है इनके ऑप्शंस नहीं होते, बल्कि शॉर्ट क्वेश्चन टाइप होते हैं। तो आप इस तरह से खुद को प्रिपेयर करें कि आप short question type fill in the blanks कर सकें वहाँ पर। For example M B B S stands for bachelor of medicine and bachelor of surgery, इसका आंसर था। उसके बाद क्वेश्चन था करेंसी ऑफ ओमान, तो ये रियाल है। और उसके बाद विंग कमांडर जो मार्टायर्ड हुए थे एयर क्रैश में 20 मार्च 2020 को, उनका नाम क्या था? तो ये मुझे नहीं उस वक्त आता था, वैसे उनका नाम नौमान इकराम था। और उसके बाद था नेक्स्ट क्वेश्चन, टीचर्स डे कौन सा है, इंटरनेशनल टीचर्स डे, तो ये 5 अक्टूबर है। कोविड स्टैंड्स फॉर, ये कोरोना वायरस डिसीज़ है। तो China city from Covid started, ये वुहान से स्टार्ट हुआ था। उसके बाद अभिनंदन वाला जो इंसिडेंट हुआ था वो कब हुआ था? तो ये 27 फरवरी 2019 को हुआ था। प्रेसिडेंट ऑफ तुर्की कौन है? तो ये तैयब उर्दगान हैं। इसके अलावा दो और क्वेश्चन थे विच आई हैव फॉरगॉटन। तो नेक्स्ट थे लिटरेरी टर्म्स थे, ये 5 दी हुई थी जिनमें से 3 करनी थी और उन 3 की दो दो एग्जाम्पल्स भी थी, ठीक है। तो इस तरह से 15 नंबर के 3 करने थे क्वेश्चन। सिमिली कहते हैं एक चीज़ को दूसरी चीज़ से तशबीह देना, ठीक है। ये असलम चांद की तरह खूबसूरत है, ये तशबीह है। तो इसकी एग्जाम्पल्स जो हैं दो आप देख लें, Aslam is beautiful like moon and you are brave like lion. तो इस तरह से ये दो एग्जाम्पल्स इसकी हो जाएंगी। मेटाफर जो है इसका मतलब आप किसी को किसी से तशबीह नहीं देते, बल्कि किसी को कोई दूसरी चीज़ ही कह देते हैं। जैसे आप कह दें कि असलम चांद है, तुम शेर हो, तो इस तरह से ये मेटाफर बन जाता है।
हाइपरबोली।
तो इसका मतलब एग्जैजरेशन होता है, आप कुछ ऐसी बात करें जो पॉसिबल नहीं होती। जैसे ये साउथ इंडियन मूवीज़ में बहुत ज़्यादा एग्जैजरेशन होती है एक्शन मूवीज़ में, तो इस तरह से कहें कि मैं आपके लिए चांद तारे तोड़ लाऊंगा, मैं आपके लिए लाइट की स्पीड से भी ज़्यादा भागूंगा। उसके बाद पन है, पन का मतलब डबल मीनिंग वर्ड्स के साथ खेलना होता है। तो इसमें आप वो वर्ड यूज़ करते हैं जिनका डबल मीनिंग, जैसे पंजाबी में भी होते हैं कुछ वर्ड्स, तो इंग्लिश में भी इस तरह से टर्म होती हैं डबल मीनिंग वर्ड्स वाली। जैसे एम्बेसडर लाइज इन अब्रोड, तो लाइज का मतलब झूठ बोलना भी होता है और लाइज का मतलब रहना भी होता है। तो एम्बेसडर जो अब्रोड रहता है वो झूठ बोलता है या वो रहता है वहाँ पर, तो ये दोनों मतलब भी हो सकते हैं। तो इसके भी दो एग्जाम्पल्स थी। पर्सोनिफिकेशन का मतलब होता है बेजान चीज़ों को जानदार चीज़ों की खूबियाँ दे दें। जैसे आप कहें कि मेरा पेट जो है वो गुनगुना रहा है या गाना गा रहा है, तो पेट गाना नहीं गाता होता है, इंसान गाना गाते हैं। तो आपने यहाँ पर पर्सोनिफिकेशन यूज़ की। तो इस तरह इसकी भी दो एग्जाम्पल्स थी। नेक्स्ट क्वेश्चन था एसे ऑफ 20 मार्क्स। तो एक टॉपिक था challenges to teaching profession during Covid nineteen. So आपने इसमें क्या करना था, इंट्रोडक्शन का एक पैराग्राफ, उसके बाद चैलेंजेस लिखने थे जितने भी आपके जहन में हैं, जिसमें इंटरनेट कनेक्टिविटी है, ऑनलाइन क्लासेस हैं, एस ओ पीज़ का फॉलो करना है, अवेयरनेस है, इंटरेक्शन है, और स्टडी ऑब्जेक्टिव्स हैं, सिलेबस हैं, पेपर्स हैं, ये सारे चैलेंजेस हैं टीचर्स के लिए और टीचिंग प्रोफेशन के लिए। तो इसमें लास्ट पे जाके आप एक पैराग्राफ में सोल्यूशन भी दे सकते हैं, ठीक है, और लास्ट पर कंक्लूजन। इस तरह से 20 मार्क्स का ये ऐसे है।
उसके बाद एक स्टांजा दिया हुआ था पोइम से, तो ये पोइम वो वाली है, all the world is stage by Shakespeare, soldier और जज वाला जो पैराग्राफ दिया हुआ था, सॉरी स्टांजा दिया हुआ था, और इसमें उन्होंने रिक्वायर किया था कि शायर के बारे में भी आपने डिटेल में बताना है, जो भी पोइट के बारे में आपको पता है उसको डिटेल में बताना है। तो इस तरह से इसमें चार चीज़ें पूछी उन्होंने, एक रेफरेंस, दूसरा कॉन्टेक्स्ट, तीसरा पोइट, चौथा एक्सप्लेनेशन, यानी चार चीज़ों के दस नंबर थे। आपने इस तरह से वहाँ पर एक्सप्लेन करना है इसको। उसके बाद एक पैराग्राफ था टेन मार्क्स का, उसका टॉपिक था today's life is better than the life in past. तो ये पैराग्राफ, पैराग्राफ आपको पता है क्या होता है, उसमें एक ही थॉट हो पैराग्राफ, उसका मतलब होता है उसमें एक यूनिटी होती है बात, यानी एक ही बात होती है स्टार्ट से लेकर एंड तक। इसका शुरू वाला जो लाइनें होंगी वो इंट्रोडक्शन होंगी, फिर दरमियान में आप आर्गूमेंटेशन वगैरह करें, जो भी एग्जाम्पल्स वगैरह दें, और लास्ट पर आपने कंक्लूजन करना होता है एक दो लाइनों में। सौ से सवा सौ वर्ड्स का था, यानी एक पैरा, एक पेज यानी कि बस लिखना था इसके लिए। उसके बाद ग्रामर के ट्वेंटी मार्क्स थे और ट्वेंटी इसमें क्वेश्चन थे। आपको मैं पहले भी बता चुका हूँ कि इसके objective टाइप क्वेश्चन जो है उसमें ऑप्शंस नहीं दिए हुए थे, बल्कि नीचे लिखना पड़ता था। तो ग्रामर में पार्ट्स ऑफ स्पीच में से क्वेश्चन थे, टेंसेस में से क्वेश्चन थे, active passive, direct and direct, vocabulary और करेक्शन में से क्वेश्चन थे इसमें। उसके बाद डायरेक्ट एंड डायरेक्ट नरेशन, इसके फाइव मार्क्स थे। इसमें simple sentences, negative sentences, exclamatory sentences, interrogative sentences, imperative sentences में से आपने डायरेक्ट को इनडायरेक्ट और इनडायरेक्ट को डायरेक्ट में कन्वर्ट करना है। वहाँ पर दोनों तरह के क्वेश्चंस होते हैं, डायरेक्ट को इनडायरेक्ट और इनडायरेक्ट को डायरेक्ट में कन्वर्ट करना होता है। उसके बाद क्वेश्चन था active to passive and passive to active convert करना था, ये फाइव मार्क्स थे। इसमें भी सिंपल, नेगेटिव, एक्सक्लेमेटरी, इंट्रोगेटिव और इंपेरेटिव सेंटेंसेस थे, तो इसमें भी आपने वहाँ पर लिखने थे। और डायरेक्ट, इनडायरेक्ट और एक्टिव पैसिव थोड़े से टफ भी थे क्वेश्चंस, ठीक है। सो I hope कि आपको ये वीडियो फ़ायदा देगी और नेक्स्ट आने वाले एग्जाम्स में आपको हेल्प आउट करेगी। If you like this video, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और दूसरों से शेयर करें ताकि आने वाली यूज़फुल वीडियोज़ आपको मिल सकें। Thank you so much.